Hey guys welcome back. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Map Function के बारे में। Map Function क्या करता है, अगर मान के चलिए अगर आपके पास एक लिस्ट है, लिस्ट का नाम रखता हूं मैं लिस्ट वन, और ये लिस्ट वन में कई सारे नंबर्स हैं जैसे नाइन, टेन, ट्वेल्व, थर्टीन, तो ऐसे कई सारे नंबर हो सकते हैं। अगर आपको इन सारे नंबर को एक फंक्शन में डालना है, मान के चलिए स्क्वायर नाम के फंक्शन में डालना है और ये सारे नंबर का स्क्वायर करके एक अलग से लिस्ट बनानी है, तो आप उसे कैसे करेंगे? आप उसे सिंपल तरीके से अगर करना चाहें तो आप कर सकते हैं डिफाइन स्क्वायर नाम का एक फंक्शन बनाएंगे हम। हम यहाँ पे नम डालेंगे एक, और मैं रिटर्न करवाता हूँ नम इंटू नम। हम ऐसे करवा सकते हैं। और हम क्या कर सकते हैं, अगर हम ये नहीं करना चाहे तो हम यहाँ पे लैम्डा एक्सप्रेशन भी यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको एक लिस्ट बनानी है लिस्ट टू, और लिस्ट टू में इन सारे नंबर्स का स्क्वायर होना चाहिए, तो हम यहाँ पे एक लिस्ट बनाएंगे। लिस्ट में हम लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को भी यूज करके कर सकते हैं। आप या तो नॉर्मल फंक्शन बनाएं या तो लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन यूज करें। लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन आप कैसे यूज करेंगे, आप यहाँ पे लिखेंगे num into num for num in list one, आप ऐसे लिखेंगे और आपके पास यहाँ पे लिस्ट टू में सारे नंबर्स का स्क्वायर हो चुका होगा। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करवाऊं लिस्ट टू को और मैं सेव करके रन करूं, मैं यहाँ लिखता हूं पाइथन यूनिट, तो ये देखिए हमारे पास एक लिस्ट बन चुकी है और लिस्ट में सारे नंबर्स का स्क्वायर नंबर हो चुका है। तो अभी तक आपको समझ में आया होगा कि अभी तक हमने क्या काम किया है। अभी तक हमने एक लिस्ट में जितने भी नंबर्स थे उसका स्क्वायर किया है। तो ये काम आप या तो स्क्वायर फंक्शन का यूज करके करें या तो आप लैम्डा फंक्शन यूज करें, और आप Map Function भी यूज कर सकते हैं। Map Function क्या होता है? Map Function को जानने के लिए हम पाइथन के इंटरेक्टिव शेल में जाते हैं और उसके बाद हेल्प कमांड को यूज करके Map Function को एक्सप्लोर करते हैं। Map Function क्या करता है, ये देखिए, Map Function एक फंक्शन लेता है और एक इटरेबल लेता है। इटरेबल और इटरेटर ये दोनों अलग चीज है, इसके बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, नेक्स्ट वीडियो इसी के बारे में रहेगा। और इटरेबल और इटरेटर का डिफरेंस जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो Map Function क्या करता है, Map Function और Map Function इस इटरेबल में जितने भी डेटा है उन सभी को इस फंक्शन में पास करता है और जो भी आउटपुट आता है उसे ये मैप ऑब्जेक्ट में स्टोर करवा देता है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर मान के चलिए हमें ये फंक्शन यूज करना है वापस से, और इस बार Map Function के साथ यूज करना है। तो हम कैसे करेंगे, हम यहाँ पे Map Function को कॉल करेंगे और Map Function का सबसे पहला आर्ग्यूमेंट क्या था, Map Function का सबसे पहला आर्ग्यूमेंट था फ़ंक्शन। तो हम फ़ंक्शन यहाँ पे पास करेंगे, फ़ंक्शन का नाम है स्क्वायर। और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम इटरेबल लिखेंगे। इटरेबल क्या होता है, इटरेबल लिस्ट, टुपल, डिक्शनरी, ये सभी को इटरेबल बोलते हैं। ओके, तो ये हमारा इटरेबल है, तो हम यहाँ पे इसे पास करते हैं। तो अब हम इसे अगर प्रिंट करवाए तो हमारे पास क्या आउटपुट आएगी, सेव करके रन करूँ मैं अगर, और मैं इसे एग्जिट करता हूँ, तो ये देखिए हमारे पास मैप ऑब्जेक्ट आ रहा है। मैप ऑब्जेक्ट क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे देखा था जो भी ये फ़ंक्शन रिटर्न करता है वो मैप ऑब्जेक्ट में रिटर्न करता है, लेकिन हम चाहें तो हम इसे एक लिस्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, लिस्ट या टुपल या डिक्शनरी, जैसा आपका डेटा हो वैसे ही आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अब मैं इस लिस्ट को प्रिंट करवा सकता हूँ, तो यहाँ पे एरर आई है। एरर क्यों आई है? एरर इसलिए आई थी क्योंकि हमने यहाँ पे एक ब्रैकेट लगाना भूल गया था। अब यहाँ देखिए हमारे पास एक लिस्ट में सारे के सारे इस नंबर के स्क्वायर आंसर आ चुका है। तो ये काम करता है Map Function. अब Map Function के इससे भी ज्यादा यूजेस हैं, लेकिन सबसे पहले हम इसी को ज्यादा अच्छे से समझते हैं। ये देखिए हमारे पास अभी तक मैप ऑब्जेक्ट बना था, यहाँ पे हमने Map Function को कॉल किया और Map Function में एक फ़ंक्शन डाला और उसके बाद हम यहाँ पे एक लिस्ट डाले हैं जिसमें हमें इस फ़ंक्शन को कॉल करना था। अगर हम चाहें तो हम इस फ़ंक्शन को डिक्लेयर अलग से करें, या तो हम चाहें तो यहाँ पे ही लैम्डा एक्सप्रेशन भी यूज कर सकते हैं। तो लैम्डा फ़ंक्शन में मैं आपको बोला था कि इसे आपको बाद में समझ में आएगा ज्यादा, तो बाद में इसीलिए वो बोला था क्योंकि ये ज्यादातर फ़ंक्शन के साथ यूज होता है। तो अभी यहाँ पे जो भी फ़ंक्शन आपको बनाना है आप यहाँ पे बना सकते हैं लैम्डा फ़ंक्शन को यूज करके। लैम्डा, और लैम्डा एक पैरामीटर लेता है, पैरामीटर में हम नम डालते हैं और इसका एक्सप्रेशन क्या होगा, एक्सप्रेशन होगा नम इंटू नम। और मैं अब इसे प्रिंट करवाऊं तो क्या होगा, इसे प्रिंट करवाने से हमारे पास एक ऑब्जेक्ट आएगा, मैप ऑब्जेक्ट आएगा। ये देखिए हमारे पास अभी भी एक मैप ऑब्जेक्ट आया है। इस मैप ऑब्जेक्ट के साथ आप क्या-क्या कर सकते हैं, अब मैं वो बात करता हूं। तो मैं अभी यहाँ पे प्रिंट नहीं करवाता हूँ, मैं सबसे पहले आपको एक लिस्ट में कन्वर्ट करता हूँ इसे और उसके बाद मैं आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ। और अब मैं सेव करके रन करूं तो ये देखिए अभी हमारे पास सही आउटपुट आ रही है। ओके, अब हम क्या करेंगे, हम एक वेरिएबल में इस मैप ऑब्जेक्ट को स्टोर करेंगे। एस नाम के वेरिएबल में इसे स्टोर करते हैं। तो अभी हमारे पास एस में क्या प्रिंट होगा, अगर मैं प्रिंट करवाऊं एस को तो अभी हमारे पास क्या प्रिंट होगा, अभी हमारे पास एक मैप ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है। ओके, अभी तक तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि Map Function हमें एक मैप ऑब्जेक्ट देता है। तो मैप ऑब्जेक्ट के साथ हम क्या कर सकते हैं, मैप ऑब्जेक्ट के साथ हम लूप लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे लूप लगाते हैं फॉर आई इन एस।
प्रिंट आई अगर मैं इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हम यहाँ पे लूप लगा सकते हैं। लूप लगाने से हमारे पास यही आंसर आ रही है, इसका ही स्क्वायर आ रहा है। तो अब हम बात करते हैं, अगर हम इसे एक से ज़्यादा बार लूप लगाए तो हमारे पास क्या आंसर आएगी? अगर हम ये एक से ज़्यादा बार लूप लगाए तो भी हमारे पास एक ही बार लूप चल रही है। मैं यही आपको बताना चाहता था कि हम Map Function को यूज़ करते हैं तो हमें ये मैप ऑब्जेक्ट देता है और मैप ऑब्जेक्ट में सिर्फ़ और सिर्फ़ हम एक ही बार लूप लगा सकते हैं। हम यहाँ पे ज़्यादा बार लूप नहीं लगा सकते। लेकिन अगर हम यहाँ पे मैप ऑब्जेक्ट में जो भी आंसर आएगा, उसको हम लिस्ट या टुपल या सेट्स किसी में कन्वर्ट करते हैं और अब मैं अगर इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हम यहाँ पे पहली बार तो लूप लगा ही लिए, लेकिन हम चाहें तो हम यहाँ पे जितने बार भी लूप लगा सकते हैं। तो ये देखिए सबसे पहले वाला लूप ये काम किया है और उसके बाद वाला लूप में ये काम हुआ है। तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा कि Map Function क्या काम करता है। अब Map Function में आप चाहें तो आप यूज़र डिफाइंड फ़ंक्शन भी डाल सकते हैं, प्री डिफाइंड फ़ंक्शन भी डाल सकते हैं। आप यहाँ पे प्री डिफाइंड फ़ंक्शन भी डाल सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं लिखूं, सबसे पहले मैं इसका डेटा चेंज करता हूँ, माइनस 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 और यहाँ पे भी माइनस। ओके, अब अगर हमें एब्सोल्यूट फ़ंक्शन को कॉल करना है और इन सारे डेटा का एब्सोल्यूट वैल्यू निकालना है तो हम यहाँ पे सिंपली एब्सोल्यूट फ़ंक्शन का नाम लिख सकते हैं। और अब मैं सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास पूरे के पूरे एब्सोल्यूट वैल्यूज आ रहे हैं। तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा कि हम यहाँ पे यूजर डिफाइंड फ़ंक्शन भी डाल सकते हैं, हम यहाँ पे प्री डिफाइंड फ़ंक्शन भी डाल सकते हैं और ये मैप एक ऑब्जेक्ट देता है, रिटर्न करता है और उसको हम लिस्ट, टुपल या डिक्शनरी किसी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं जैसे जैसे हमारे यूजर्स पड़ेगा। और उसके बाद मैं मैप ऑब्जेक्ट का एक और यूजर्स बताता हूँ। मैप ऑब्जेक्ट दो से ज्यादा लिस्ट को मैप करने में काम आता है। मैप करना मतलब मान के चलिए हमारे पास यहाँ पे लिस्ट है, लिस्ट वन, और लिस्ट वन में वन है, टू है, थ्री है, फोर है, ओके। और हमारे पास एक और लिस्ट है, लिस्ट टू, और उस लिस्ट में क्या है, उस लिस्ट में है five comma six comma seven comma eight. अगर हमें इन दोनों लिस्ट को मैप करना है, मैप मतलब अगर हमें इस लिस्ट में ऑपरेशन करना है कि हमारे इस लिस्ट का पहला आइटम और इस लिस्ट का पहला आइटम प्लस हो जाए और इस लिस्ट का सेकंड आइटम और इस लिस्ट का सेकंड आइटम प्लस हो जाए, इस टाइप का काम आप लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को यूज करके भी कर सकते हैं। अगर आपको मान के चलिए इस लिस्ट में सबसे पहला आइटम जो है और इस लिस्ट का पहला आइटम जो है उन दोनों को ऐड करना है और आपको ये सारे चीजों के लिए करना है, तो आप उसे लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को यूज करके कैसे कर सकते हैं, आप उसे सोचिए और खुद से कीजिए। मैं यहाँ पे करता हूँ, तो मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ रिजल्ट, और रिजल्ट नाम के वेरिएबल में मैं Map Function को कॉल करता हूँ। और Map Function क्या करेगा, Map Function सबसे पहला आर्ग्यूमेंट लेगा एक फ़ंक्शन, उस फ़ंक्शन को मैं अलग से भी डिक्लेयर कर सकता हूँ और उस फ़ंक्शन को मैं लैम्डा एक्सप्रेशन से भी बता सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे लैम्डा एक्सप्रेशन बनाता हूँ और यहाँ पे मैं x कॉमा वाई लेता हूँ। X मैं इस लिस्ट के लिए लिया हूँ और y मैं इस लिस्ट के लिए लिया हूँ। तो मान के चलिए हमें इन दोनों को ऐड करनी है, तो मैं यहाँ पे x प्लस वाई लिखता हूँ तो ये तो हो गया हमारा फ़र्स्ट आर्ग्यूमेंट। अब हम यहाँ पे सेकंड आर्ग्यूमेंट डालेंगे लिस्ट वन कॉमा लिस्ट टू। तो अब हमारा क्या फ़ंक्शन काम करेगा, इसमें हमारा सबसे पहले एक Map Function है। Map Function क्या करेगा, x और y को प्लस करेगा। अब ये x और y क्या है, x हो गया लिस्ट वन का जो फ़र्स्ट एलिमेंट है ये, और y हो गया इस लिस्ट में जो सबसे पहला डेटा है वो। तो हमारे पास एक मैप ऑब्जेक्ट बनेगा और मैप ऑब्जेक्ट में फाइव प्लस वन सिक्स होगा, सिक्स प्लस टू एट होगा, सेवन प्लस थ्री टेन होगा और एट प्लस फोर ट्वेल्व होगा। तो मैं इसे चाहूँ तो यहाँ पे लिस्ट में कन्वर्ट कर सकता हूँ और मैं प्रिंट करवा सकता हूँ रिजल्ट को, और मैं सेव करके रन करूँ अगर, तो ये देखिए हमारे पास सिक्स एट टेन ट्वेल्व ये हमारा आंसर आ चुका है। हम इस वीडियो में क्या-क्या देखें, सबसे पहले हम देखें Map Function क्या होता है, और Map Function से भी पहले हमने देखा और उससे भी पहले हमने देखा कि हम बिना Map Function से Map Function वाले काम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में Map Function नहीं होता है, तो आपको उसमें खुद से करना होता है। तो इसीलिए मैं सबसे पहले आपको बिना Map Function से वो काम करना सिखाया और उसके बाद मैं आपको Map Function के बारे में बताया, Map Function में कैसे हम पैरामीटर डालते हैं, Map Function आपको क्या-क्या आउटपुट देता है और आप मैप ऑब्जेक्ट से कैसे डील कर सकते हैं। अब अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारा इटरेबल और इटरेटर इन दोनों में क्या डिफरेंस है। वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, आप उसे बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.